नमस्कार, मैं हूँ सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। बुलेटिन की शुरुआत आज हम करेंगे द वायर की एक विशेष रूप रिपोर्ट से, जिसमें जो केंद्रीय सूचना आयोग है, सीआईसी है, उसने विदेश मंत्रालय को एक आदेश दिया था और कहा था कि वो उन सरकारी और गैर सरकारी यानी कि प्राइवेट लोगों के नाम बताए जो 2014-15 से लेकर अब तक विदेशी दौरों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ गए हैं। लेकिन विदेश मंत्रालय ने द वायर की ओर से जो दायर आरटीआई के जवाब में कहा है कि मांगी गई जानकारी बेहद संवेदनशील है, सेंसिटिव है और इससे भारत की सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी, देश की जो सुरक्षा है, साथ ही में जो एक स्ट्रैटेजिक, साइंटिफिक, इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, उस पर ये सब प्रभाव पड़ेगा। और और ये भी कहा गया उसमें, उस जवाब में कि इसकी वजह से किसी व्यक्ति की जो ज़िंदगी है और शारीरिक सुरक्षा है वो भी खतरे में पड़ सकती है, इसलिए आरटीआई एक्ट 2005 की धारा जो एट वन एट वन या और गा है उसके तहत ये सूचना नहीं दी जा सकती। लेकिन आ, साथ ही में अगर हम देखें तो मंत्रालय ने सिर्फ प्रधानमंत्री के साथ विदेश जाने वाले जो मीडिया कर्मी हैं उनकी जानकारी दी है, जो कि पहले से ही पब्लिक डोमेन में मौजूद है। सीआईसी के आदेश के बावजूद जवाब ना देना, जो मोदी सरकार का एक दावा है कि वो बहुत ही पारदर्शिता में बिलीव रखते हैं, ट्रांसपेरेंसी में बिलीव रखते हैं, corruption फ्री व्यवस्था में बिलीव रखते हैं, उस पर एक सवालिया निशान खड़ा कर देता है। और आपको बता दें कि इसी तरह से पिछले साल 6 अक्टूबर 2017 को कराबी दास नाम के एक व्यक्ति ने भी मंत्रालय से 2015-16 से लेकर 2016-17 यानी कि एक साल के इस दौरान प्रधानमंत्री के विदेश दौरों पर जो खर्च हुआ है उसके बारे में और उनके साथ यात्रा करने वाले लोगों के बारे में जानकारी मांगी थी। लेकिन जब जो एप्लीकेंट हैं, आवेदक हैं, उनको कोई भी सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं मिला तो उन्होंने सीआईसी का दरवाज़ा खटखटाया और बीते 21 अगस्त को इस मामले की सुनवाई करते हुए जो मुख्य सूचना आयुक्त आर के माथुर ने आदेश दिया कि जो सरकारी खर्चे पर प्रधानमंत्री के साथ यात्रा करने वाले जो गैर सरकारी व्यक्ति हैं, प्राइवेट व्यक्ति हैं, जिनकी सुरक्षा से संबंध नहीं है, उनकी सूची एप्लीकेंट को दी जानी चाहिए। इसके अलावा विदेश मंत्रालय ने बहरहाल ये जानकारी भी नहीं दी है कि साल 2014 से लेकर 2018 अक्टूबर तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो विदेश दौरे हैं उन पे अब तक कितनी राशि खर्च हुई है, ये भी नहीं बताया गया है। लेकिन जो मीडिया में अब तक जानकारी मौजूद है उसके मुताबिक अगर हम देखें तो विदेशी दौरों में कुल एक हज़ार चार सौ चौरासी करोड़ रुपए की राशि खर्च की गई है। और ये ऐसा पहला मामला नहीं है बहरहाल जिसमें जो पारदर्शिता है उसे लेकर मोदी सरकार पर सवाल खड़ा हुआ हो। इससे पहले भी एक बहुत महत्वपूर्ण मामला था कि सीआईसी के आदेश के बावजूद जो आपके केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर ने इस बात की जानकारी नहीं दी थी कि उन्होंने जो सांसद निधि के तहत मिले जो लगभग 11 करोड़ की राशि है उसको किस तरह से खर्च किया। अगली खबर की अगर हम ओर चलें तो सीआईसी केंद्रीय सूचना आयोग ने प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ को निर्देश दिया है कि 2014 से 2017 के बीच जो भी सेंट्रल मिनिस्टर्स के खिलाफ भ्रष्टाचार की शिकायतें हैं उन्हें सार्वजनिक किया जाए। साथ ही इन शिकायतों पर की गई कार्रवाई जो है उसका भी ब्यौरा मांगा है। आयोग ने ये आदेश जो है वो भारतीय वन सेवा के अधिकारी संजीव चतुर्वेदी की याचिका पर दिया है। साथ ही में आयोग ने जो ब्लैक मनी है, काला धन है, उसको भी लेकर पीएमओ को निर्देश जारी किए गए हैं। इसके तहत जो मौजूदा सरकार है उसके कार्यकाल में विदेशों से कितना काला धन लाया गया और इसके लिए की गई कोशिशों की भी जानकारी जो है वो पिटिशनर को देने की बात कही गई है। बहरहाल इससे पहले पीएमओ ने इस जानकारी को देने से इनकार कर दिया था। अब बात करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर की कि केंद्र की मोदी सरकार और गुजरात की जो सरकार है वो दुनिया की सबसे ऊंची Sardar Patel की प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के भव्य अनावरण के लिए जोर शोर से तैयारी में लगी है, लेकिन इस मूर्ति के आसपास के जो गांव हैं उनमें रहने वाले जो हजारों आदिवासी हैं वो इसके विरोध में भारी विरोध प्रदर्शन करने वाले हैं। बहरहाल इसके उद्घाटन से पहले जो स्थानीय आदिवासी संगठनों ने कहा है कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी प्रोजेक्ट की वजह से बहुत ही गंभीर रूप से प्रभावित करीब 75,000 आदिवासी प्रधानमंत्री और नर्मदा जिले के केवड़िया में जो प्रतिमा के इस अनावरण का पूरी तरह से विरोध करेंगे। बहरहाल जो आदिवासी नेता हैं प्रफुल्ल वसावा, उन्होंने कहा है कि 72 गांवों में से कोई खाना नहीं पकाएगा। उस दिन हम शोक मनाएंगे क्योंकि इस प्रोजेक्ट की वजह से जो हमारा जीवन है वो बर्बाद हो गया है। बहरहाल पारंपरिक रूप से देखें तो आदिवासी समुदाय में उस दिन भोजन नहीं पकाया जाता जिस दिन किसी मृतक के लिए शोक मनाया जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि आदिवासी के रूप में हमारी अधिकारों का ये पूरी तरह से उल्लंघन किया गया है। हम गुजरात के महान पुत्र Sardar Patel के तो खिलाफ नहीं हैं, उनका सम्मान किया जाना चाहिए। हम विकास के भी खिलाफ नहीं हैं, लेकिन इस सरकार का विकास के लिए जो एक, एक विचार है वो एक तरफा है और आदिवासियों के खिलाफ है। और आदिवासी शिकायत कर रहे हैं कि उनकी ज़मीन सरदार सरोवर ये जो नर्मदा परियोजना है के साथ मूर्ति और अन्य सभी जो पर्यटन गतिविधियां हैं उनके लिए ले ली गई है। बहरहाल ये भी कहा गया है कि जो स्कूल हैं, ऑफिसेज हैं वो भी बंद रहेंगे, खाना नहीं पकेगा उस दिन घरों में। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी प्रोजेक्ट की वजह से जो प्रभावित टोटल 72 गांव हैं उनमें से सबसे ज़्यादा 32 गांव प्रभावित हुए हैं और इनमें से 19 गांव ऐसे हैं जिनका तथाकथित रूप से पुनर्वास नहीं हुआ है।
और केवड़िया कॉलोनी के छः गाँव हैं, गुरुदेश्वर ब्लॉक के सात गाँव हैं जिन्हें सिर्फ मुआवजा दिया गया है और जो ज़मीन और नौकरी जैसे वादे थे उन्हें अभी तक पूरा नहीं किया गया है। बात करते हैं अगली खबर की। सीबीआई ने रिश्वत घोटाले में अपने स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना के खिलाफ एफआईआर किया है। इस सप्ताह की शुरुआत में ही अस्थाना के नाम को एफआईआर में शामिल किया गया था। राकेश अस्थाना सीबीआई के दूसरे नंबर के अधिकारी हैं। एफआईआर में जो खुफिया संगठन रॉ यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के जो एक विशेष निदेशक हैं सामंत कुमार गोयल के भी नाम को शामिल किया गया है। हालाँकि उनका नाम आरोपी के रूप में नहीं है अभी। और साथ ही में इस एफआईआर में अस्थाना पर जो मीट कारोबारी हैं मोइन कुरैशी के मामले में जांच के घेरे में जो एक चल रहे थे कारोबारी सतीश सना से दो करोड़ रुपए की रिश्वत लेने का आरोप है। बहरहाल इसके साथ ही इसमें मोइन कुरैशी भ्रष्टाचार मामले में एक बिजनेसमैन से रिश्वत लेने का जो आरोप है उसमें राकेश अस्थाना का जो नाम है वो आरोपी नंबर एक के रूप में शामिल किया गया है। और मोइन कुरैशी भ्रष्टाचार मामले की जांच एसआईटी कर रही थी और अस्थाना इस टीम के अध्यक्ष थे। सूत्रों ने यह भी बताया है कि सीबीआई ने टेलीफोन, व्हाट्सएप और साथ ही में मैसेजेस, पैसे की हेराफेरी, मनी ट्रेल और एक बयान के सामने धारा एक के तहत ये मामले दर्ज किया है। और इससे पहले सीबीआई ने बीते 21 सितंबर को कहा था कि उन्होंने केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी को इस बात की जानकारी दी थी कि वे राकेश अस्थाना के खिलाफ छह corruption के मामलों की जांच कर रहे हैं। सीबीआई ने यह भी कहा था कि जो अस्थाना निदेशक हैं आलोक वर्मा, उनकी छवि को भी खराब कर रहे हैं और वर्मा के खिलाफ सीवीसी में जो शिकायत करके उनके खिलाफ जांच में शामिल अधिकारियों को डराने धमकाने की भी कोशिश कर रहे हैं। राकेश अस्थाना ने आलोक वर्मा के खिलाफ शिकायत करते हुए केंद्र सरकार को एक पत्र भी लिखा था और कि वर्मा उनके द्वारा की गई जांच में इंटरफेयर कर रहे हैं और उन्हें अपमानित किया जा रहा है। बहरहाल हैदराबाद के कारोबारी सना सतीश की शिकायत पर जो दुबई स्थित एक बिचौलिया मनोज प्रसाद की गिरफ्तारी के बाद सीबीआई ने अस्थाना के खिलाफ ये कदम उठाया है। काफ़ी समय से एनआरसी का मुद्दा बहुत सुर्खियों में रहा और उस पर एक बड़ी खबर अगर हम देखें तो असम के मंगलदोई ज़िले में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी के जो अपडेटेड ड्राफ्ट था उसमें अपना नाम ना होने की वजह से एक जो सेवानिवृत्त यानी कि रिटायर्ड स्कूल शिक्षक थे, अध्यापक थे, उन्होंने कथित तौर पर सुसाइड कर लिया है। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि इस शिक्षक के बाद, मतलब ये जो शिक्षक थे उन रिटायरमेंट के बाद वकालत करने वाले जो निरोध कुमार दास हैं उन्होंने अपने कमरे में फंदे से लटक के लटके पाए गए हैं वो, और रविवार की सुबह सैर करने के बाद लौटे, उन्होंने आत्महत्या कर ली। उनके परिवार वालों ने उनका शव देखा और उनके परिवार के सदस्यों ने ये भी बताया कि सुसाइड नोट में जो 74 इयर्स के ये व्यक्ति थे, उन्होंने कहा कि वो एनआरसी प्रक्रिया के बाद एक विदेशी के तौर पर पहचाने जाने की जो बात है, इस अपमान से बचने के लिए ये कदम उठा रहे हैं। उन्होंने बताया कि उनकी पत्नी, तीनों बेटी, दामाद, बच्चों के साथ साथ ज़्यादातर रिश्तेदारों का नाम एनआरसी में शामिल था। उनके परिवार के सदस्यों ने ये भी बताया कि राज्य में यानी कि जब 30 जुलाई को प्रकाशित जब हुआ था एनआरसी का जो पहला वाला ड्राफ्ट था, उसमें नाम होने के बाद वो काफ़ी परेशान थे और उसके बाद स्थानीय एनआरसी केंद्र में वो दो महीने पहले उन्हें एक दस्तावेज देते हुए ये बताया था कि उनका नाम अभी शामिल नहीं किया गया है क्योंकि उन्हें विदेशी के तौर पे चिन्हित किया गया है। इसके बाद से वो काफ़ी समय तक तनाव में चल रहे थे, परेशान चल रहे थे। का परिवार और जो गुस्साए हुए रिश्तेदार थे, उन्होंने पुलिस को दास का शव जो था वो पोस्टमार्टम के लिए ले जाने से इनकार कर दिया और मांग की कि जो विदेशी सूची में डालने के लिए जो एनआरसी केंद्र है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। बहरहाल जो वहाँ पे जिला उप जिला उपायुक्त थे, पुलिस अधीक्षक थे, उन्होंने घर वालों को आश्वासन दिया कि जांच की जाएगी और उनका नाम एनआरसी में क्यों नहीं शामिल किया गया ये बात पता की जाएगी। उसके बाद परिवार वाले राजी हुए। इसी बीच जो एक बंगाली छात्र संघ ने एनआरसी के पूर्व मसौदे में दास का नाम ना होने के विरोध में एक जगह पे खरुपेटिया में सोमवार को एक दिवसीय का बंद भी बुलाया। अब हम आखिरी खबर की अगर हम ओर चलें तो ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन, उन्होंने देश की जनता से माफ़ी मांगी है। सरकार की जो एक तरह से नाकामी है उसे स्वीकारा है और जिस तरह से ये जो चाइल्ड अब्यूज़ के पीड़ित हैं, बाल यौन शोषण के जो पीड़ित हैं, उनसे माफ़ी मांगी है। स्कॉट ने संसद में कहा कि आज हम उन बच्चों से माफ़ी मांगते हैं, उनके परिवार वालों से माफ़ी मांगते हैं जो इस पीड़ा से गुजरे, जिन जिस जिन लोगों पर इसका काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ा, जिन लोगों का विश्वास टूटा है, उन सभी लोगों से हम माफ़ी मांगते हैं। एक देश के तौर पे जहाँ जहाँ हमारे फेलियर्स रहे हम उनको स्वीकारते हैं और साथ ही में हम अब जस्टिस की आगे उम्मीद करते हैं। बहरहाल ये जो चाइल्ड अब्यूज़ का मामला है, बाल यौन शोषण का मामला है, इसमें अगर देखें तो 2008 के बाद पहली बार इस तरह से प्रधानमंत्री ने 2008 के बाद दूसरी बार किसी प्रधानमंत्री ने इस तरह से माफ़ी मांगी है। और साथ ही में इस मामले में ये भी है कि जो जो चर्चेज़ हैं या फिर जो स्टेट रन इंस्टीट्यूशंस हैं जो बच्चों की सिक्योरिटी की गारंटी लेते हैं, उनमें होने वाले काफ़ी चाइल्ड अब्यूज़ के मामले सामने आए हैं। बहरहाल उन्होंने जस्टिस की उम्मीद की है, अपनी काफ़ी गलतियों को, सरकार की जो भी नाकामियां हैं उन्हें स्वीकारा है। और इसी के साथ द वायर की ये जो सारी खबरें हैं आप जाके द वायर की अंग्रेज़ी, हिंदी और उर्दू की वेबसाइट्स पे पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि, द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।
द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।
स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।